Welcome back to teacher's journey channel. हमने CTET के थ्री जो थ्री क्वेश्चंस पेपर है पीवाईक्यू वो लगा लिए हैं। आज हमारी जो है ये फोर्थ वीडियो है। अब हम इस बुक से करेंगे और दूसरी बात क्या है, हम साथ ही साथ शॉर्ट नोट्स बनाते चलेंगे। जैसा हमारा क्वेश्चंस आएगा, थ्योरी आएगी, उसके बारे में अंडरस्टैंडिंग अच्छे से उसको समझ के एनालाइज करके आगे चलेंगे। और हमें पता है कि जो CTET का पेपर अगर हमें पास करना है तो cdp पे जो हमारी कमांड होनी चाहिए वो बहुत ही अच्छी होनी चाहिए, क्योंकि cdp हमारी टोटल सेवेंटी नंबर की आती है। तो अब मैं बताती हूँ कि सेवेंटी की cdp हमारी कैसे आती है, क्योंकि जो cdp सब्जेक्ट है हमारा थर्टी नंबर तो इसके हुए हमारे, फिर हमारा जो भी सब्जेक्ट होता है सोशल हुआ या हमारा साइंस मैथ हुआ, तो इनमें भी क्या होता है थर्टी थर्टी क्वेश्चंस आते हैं, जिसमें से दस क्वेश्चन किसके रहते हैं cdp के, कि मतलब दस अगर cdp के क्वेश्चन है इसमें ही, और फिर रहते हैं ट्वेंटी साइंस से रिलेटेड। कोई भी सब्जेक्ट हो उसमें ट्वेंटी उसके रिलेटेड और दस उसमें cdp के, जैसे तो इसमें भी दस हो गए। फिर हमारा जो लैंग्वेज होगी, कोई भी लैंग्वेज अगर हम लेते हैं तो उसमें भी दस दस नंबर की cdp, तो टोटल हमारा हो गया thirty, forty, fifty, sixty, seventy. तो सेवेंटी नंबर हम यहाँ से अपना cdp से बना सकते हैं। अगर आप ये प्लेलिस्ट अच्छे से देख लेते हो एक एक पॉइंट क्लियर करके, तो I hope आप बड़ी आराम से सिक्सटी नंबर तो ला सकते हो सिर्फ इन cdp में। अगर आपका मैं वीडियो शुरू करते हैं हम, अगर कोई भी क्वेश्चंस में कोई डाउट रह जाता है तो फिर उसको आप पूछ सकते हो कमेंट करके, फिर उस क्वेश्चंस को नेक्स्ट वीडियो में कवर कर लिया जाएगा। तो फर्स्ट क्वेश्चन शुरू करते हैं हम। A conducive classroom environment for learning in middle classes center around. Conducive environment मतलब क्लासरूम का एक अच्छा इन्वायरमेंट अगर हमें प्रोवाइड करना है तो उस जो लर्निंग होती है मिडल क्लास में वो किसके अराउंड होती है, क्या उसमें सेंटर रहता है, किसको बेस रखते हैं। तो कोऑपरेटिव लर्निंग, हाँ ये हो सकता है पॉजिटिव वर्ड है। फियर और पनिशमेंट से करेंगे हम, नहीं, रॉन्ग। कम्पिटेटिव, तो cdp में कंपटीशन या फिर भी नंबर्स के लिए, ग्रेड्स के लिए ऐसा कुछ नहीं होता। कंडीशन एंड रीइंफोर्समेंट, मतलब कंडीशन रख के या फिर रीइंफोर्समेंट कोई भी कि ये दिया जाएगा किसी भी लालच से, ऐसा कुछ नहीं। तो इसमें आएगा cooperative learning. How can a teacher help Aman who is struggling with complex problem develop problem solving skill. कि एक टीचर अमन कोई स्टूडेंट है कि उसकी कैसे हेल्प कर सकता है, जो कि जो अमन है उसको एक प्रॉब्लम है, कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम है, किसी भी प्रॉब्लम सॉल्विंग जो स्किल उसकी डेवलप करनी है कि किसी प्रॉब्लम को सॉल्व करे अमन खुद से, तो वो कैसे एक टीचर डेवलप करेगा उसके अंदर। Tell him to give up on a problem, उसको बता के कि वो हार मान ले क्वेश्चन से, तो ये तो नहीं है। Encourage him to brainstorm and generate idea, उसको एनकरेज करके, उसको ब्रेन स्ट्रॉम कहते हैं सोचने को, कि बार बार वो सोचे कि कैसे हो सकता है, कई तरीके लगाए और आइडिया जनरेट करे। तो यहाँ पे ये हमें पॉजिटिव लगता है। नीचे के देख लेते हैं, हो सकता है इससे बेटर मिल जाए। डिस्करेज करना है उसको एक्सपेरिमेंट एंड टेकिंग रिस्क लेने से, ये तो wrong. Provide him with the answer, provide direct answer कभी नहीं करना, तो हमारा जो है सेकंड वाला ही राइट है। थर्ड में आता है the underlining principle of understanding based teaching, कि जो अंडरस्टैंडिंग समझ की बेस्ड टीचिंग है वो कौन सी है। लर्नर्स आर पैसिव, तो लर्नर जो है हमारा वो कभी पैसिव नहीं होता, टीचर एंड स्टूडेंट दोनों एक्टिव होते हैं। पैसिव बोलते हैं इस तरह के, जैसे कि अब हम कोई टीवी पे प्रोग्राम देख रहे हैं तो सिर्फ टीवी में जो प्रोग्राम चल रहा है वही क्या एक्टिव है, हम कोई रिस्पॉन्स अलग से उस पर नहीं दे सकते। तो ये क्या हुआ, तो हम जो देखने वाले हैं उस टाइम पे वो हो जाएगा passive. Second is learner ability and need are diverse, कि जो हमारा स्टूडेंट है, लर्नर है सीखने वाला, उसके अंदर जो एबिलिटी है, उसकी ज़रूरत है वो अलग अलग है, which can not be catered to without focusing standard instruction. यहाँ तक की जो बात थी ये इन्होंने ठीक बोली कि लर्नर की जो एबिलिटी होती है और उसे ज़रूरत होती है वो अलग अलग होती है, लेकिन जो नीचे बोला वो ये वाला पॉइंट गलत कर दिया कि which can not be catered to with focusing on, कि मतलब ये नहीं हो सकता अगर हम फोकस ना करें स्टैंडर्ड इंस्ट्रक्शन। स्टैंडर्ड इंस्ट्रक्शन एक नेगेटिव वर्ड मान के चले आप cpd में, कि जैसे कि ये कहता है कि एक ही तरीका इंस्ट्रक्शन जब टीचर देगी तो सबको सेम, कि सबको ये करना है, तो ऐसा नहीं है। इंस्ट्रक्शन जो हो गए वो अलग अलग होने चाहिए, जिस बच्चे को जैसी ज़रूरत है उसको मैम वैसा ही प्रोजेक्ट और टास्क दे, तो ये भी हमारा रॉन्ग है। Learner can construct knowledge when provide with a facilitative environment to so, कि लर्नर क्या है, अपना जो नॉलेज है उसको खुद से डेवलप कर सकता है, कंस्ट्रक्ट कर सकता है अगर उसे एक अच्छा फैसिलिटेटिव इन्वायरमेंट मिले, मतलब उसे एक ऐसा माहौल दे जहाँ पे उसको अगर किसी चीज़ की ज़रूरत पड़े तो उसकी थोड़े हेल्प हो जाए। तो ये वाला जो हमारा फर्स्ट है वो ये थर्ड वाला ही आंसर है इसका। Learner know little and teaching involve transmission, कि जो लर्नर है वो थोड़ा सा जानता है and teaching involve transmission of fact to student, तो ये भी नहीं है कि इसमें कह रहे हैं कि जो टीचिंग है वो क्या ट्रांसमिशन करती है फैक्ट का, तो ऐसा नहीं है, दोनों मिलकर डेवलप करते हैं।
Student struggling with dyslexia can be taught to read, कि जो बच्चे प्रॉब्लम होती है जिन्हें डिसलेक्सिया की, तो उनको कैसे हम पढ़ा सकते हैं, रीड करा सकते हैं। बाय प्रोवाइडिंग हायर ग्रेड, कि मतलब उनकी जो रीडिंग है, एक तो उनसे रीडिंग पहले ही नहीं हो रही कि रीडिंग पे उनको हायर ग्रेड लेवल करके, तो हायर ग्रेड की तो बात ही नहीं करेगा सीडीपी। एनकरेज करके to study in multiple distraction, कि वो डिस्ट्रैक्शन में पढ़े मल्टीपल, तो ये भी नहीं, उसे डिस्ट्रैक्ट नहीं करना है। Through the use of strict punishment, भाई पनिशमेंट की भी बात नहीं करेगी सीडीपी। देखो सीडीपी एक ऐसा सब्जेक्ट है जिससे टीचर का माइंड का डेवलप करती है, डेवलपमेंट करती है कि उसे किस तरह पढ़ाना है, तो पनिशमेंट अच्छा वर्ड नहीं है। तो सिस्टमेटिक फोनोलॉजिकल ट्रेनिंग, तो उस बच्चे को हमें क्या देनी है, एक सिस्टमेटिक फोनोलॉजिकल ट्रेनिंग देनी है, क्योंकि रीडिंग में प्रॉब्लम है उसकी। सिबलिंग रिलेशनशिप, कि जो सिबलिंग का रिलेशनशिप होता है वो आपस में कैसा होता है। Sibling are similar to relation with parents and peer and play important role in socialization throughout childhood. ये कह रहे हैं कि पेरेंट्स का जैसे हमारा जो रिलेशन होता है पेरेंट्स के साथ होता है, वैसा ही भाई बहनों के साथ होता है। Sibling play important role in socialization throughout childhood, कि जो पूरे चाइल्डहुड जो होता है, हमारा स्टेज होती है डेवलपमेंट की बचपन की, कि उसमें पूरे में ये इम्पोर्टेंट होता है। तो जो सिबलिंग का रिलेशन पेरेंट्स की तरह तो नहीं होता, पेरेंट्स से एक अलग रिश्ता होता है। Sibling relationship different than relationship with parents and peers. Peers कहते हैं हम साथियों को जो हमारे साथ वाले होते हैं। Play an important role in socialization throughout की डिफरेंट। अब थर्ड है only important role only during, कि सिर्फ अर्ली चाइल्डहुड की चाइल्डहुड की शुरुआत में होता है, तो ये भी wrong. Don't have much role in socialization, कि सोशलाइजेशन में कोई रोल नहीं होता, तो हमारा सेकंड ठीक है कि जो भाई बहनों का रिश्ता है वो पेरेंट्स से और दोस्तों से अलग तो थोड़ा अलग है, लेकिन इम्पोर्टेंट रोल प्रोवाइड करता है पूरे ही childhood. Read the following statement and choose the correct option. अब हमें यहाँ पे असर्शन देखना है, फिर उसका एक रीज़न होगा, फिर क्या दोनों ठीक है या गलत है, जो भी अब पढ़ेंगे। Considerable variation exist in developmental rate among children, कि मानना है हमें जो वेरिएशन होती है अलग अलग होता है डेवलपमेंट का रेट बच्चों में, तो हाँ ये ठीक है। हो सकता है कोई बच्चा जो है डेढ़ साल की उम्र में अगर चलना सीख रहा तो दूसरा दो में सीखे, तो ये थोड़ा आगे पीछे हो सकता है। जो रेट है वो अलग हो सकता है, लेकिन जो स्टेज है वो सेम रहेगी। पहले बच्चा जैसे बैठना सीखेगा, फिर वो थोड़ा रेंगना, फिर चलना, तो ये स्टेज जो है वो सेम है, लेकिन रेट जो है वो अलग अलग हो सकता है।
Development difference are inevitable result है कॉम्प्लेक्स इंट्रैक्शन का ऑफ जेनेटिक और एक्सपेरिमेंटल वेरिएशन। तो हाँ, जो डेवलपमेंट है उसमें जेनेटिक और एक्सपेरिमेंटल वेरिएशन भी होती है, तो ये भी आर ट्रू है और ए को वो एक्सप्लेन करता है। तो हम देखेंगे जिसमें दोनों ट्रू हो, नहीं नॉट तो नहीं है, तो ये फोर्थ वाला both A and R true and R is correct explanation of A. Which principle of development illustrated in the following statement? Children who are deprived of conducive environment for learning language in early years have some difficulty picking language later in life. कि मतलब अब ये जो स्टेटमेंट है इसके के लिए कौन सा यहाँ पे मैच होगा। तो ये बात जो है इन्होंने बोला है कि जिन बच्चों का अच्छा इन्वायरमेंट नहीं मिल सक मिलता जब वो लैंग्वेज को सीखते हैं, छोटे होते हैं, हो सकता है उनके पास ज़्यादा लोग ना हो रहने वाले, उन्हें बोलने का ज़्यादा मौका ना मिले अर्ली स्टेज, क्योंकि हमने माना है जो हमारे चॉम्स्की हैं, उन्होंने साइंटिस्ट ने जिन्होंने लैंग्वेज में बात की है, उन्होंने एल ए डी बोला है, एल ए डी, तो उन्होंने एल ए डी में बोला है कि जो शुरू के हमारे फाइव ईयर होते हैं उसमें ये जो एक डिवाइस होता है जो सिर्फ हाइपोथेटिकल है, रियल में नहीं है, लेकिन एक सोच है कि कुछ होता है जो लैंग्वेज को एक्वायर करता है, एक्वायर करता है, तो वो पाँच साल तक, बच्चा जब पाँच साल तक होता है तो उससे पहले पहले बहुत अच्छे से वो लैंग्वेज सीखता है। तो इसमें यही बोला कि जब बच्चा है उसको लैंग्वेज सीखने के लिए अच्छा माहौल नहीं मिल पाया बचपन में, बाद में उसे डिफ़िकल्टी होगी सीखने में, क्योंकि अब इसका रीज़न है language and cognition are complexly inter related. तो हाँ ठीक है कि जो हमारा लैंग्वेज है और जो हमारा ये माइंड है कॉग्निशन में, ये एक दूसरे से इंटर रिलेटेड होते हैं। नीचे भी देख लेते हैं, हो सकता है बेटर मिल जाए। Development of language totally depend on genetic, तो टोटली तो नहीं होगा। ये क्या होता है ना हम टोटल कहेंगे और ना हम कहेंगे फिफ्टी फिफ्टी, ये मल्टीप्लिकेशन होता है कि ऐसा कि जो डेवलपमेंट है वो जेनेटिक और इन्वायरमेंट का मल्टीप्लिकेशन है। Development is a disorderly and unpredictable, ये भी नहीं है। There is a sensitive period of language development, तो इसमें बोला है कि जो ये वाला जो टाइम था जिसकी बात करी है वो एक सेंसिटिव पीरियड था लैंग्वेज डेवलपमेंट का। तो ये फोर्थ ऑप्शन हमारा फर्स्ट वाले से भी ज़्यादा अच्छा है, तो हम फोर्थ पे टिक लगाएंगे, क्योंकि जो लैंग्वेज का ये जो पीरियड बताया है नोम चॉम्स्की ने, इसको सेंसिटिव पीरियड ही बोला है। तो इसीलिए हमें cpd के सारे आंसर पढ़ने होते हैं। कभी-कभी बच्चा शुरू के एक दो पढ़ के टिक लगा देते हैं और जिसकी वजह से वो पास नहीं हो पाते, ये भी एक मेन रीज़न है।
Which of the following question promote critical creative thinking in children, कि कौन सा क्वेश्चन इनमें से बच्चों को सोचने पे, उन क्रिटिकल थिंकिंग को प्रमोट करने में हेल्प करेगा। तो हमें ऐसा क्वेश्चन नहीं देखना जिसका एक आंसर हो, कि वो आंसर हमारे वो क्वेश्चंस जो काफ़ी अलग-अलग जिनके आंसर हो सकते हैं, मल्टी डायरेक्शन में बच्चा सोच सकता है, वही क्रिटिकल वाले क्वेश्चंस हो गए। Where does water come from in your city, कि पानी कहाँ से आता है तुम्हारी सिटी में। तो ये तो बच्चा बता ही देगा कि टैप से आता है, कोई कहेगा कि कुएँ वगैरह से, तो इसका ये नहीं। Which can be best way to save water, कौन सा तरीका अच्छा हो सकता है सेव वाटर करने के लिए और क्यों वो तरीका अच्छा है। तो क्यों वाला, हाउ वाले, तो ये अक्सर क्या होता है, ये क्रिएटिव क्वेश्चंस में आते हैं कि क्रिएटिव डेवलपमेंट का इस टाइप का क्वेश्चंस हर बार cpd में देखने के लिए मिलता है, जिसमें आता है क्रिटिकल थिंकिंग डेवलपमेंट पे। नीचे का भी देख लेते हैं, how many state and how many capital are there in our country. तो ये तो बच्चा फट बता देगा अगर उसे पता है तो। ऐसा तो नहीं कोई 28 बताए, कोई कहे नहीं 30 है, लेकिन इसमें हो सकता है बच्चे अलग-अलग तरीके से सेविंग वाटर के मेथड बताए, तरीका बताए। What is name of your country and its geographical location in the map. तो ये भी हमारा क्या है, अक्सर व्हाट वाले तो हमारे होते ही नहीं, क्योंकि देखो इसमें क्या पूछा, your country का जो what is the name of your country, तो ये भी हमारा क्रिटिकल क्वेश्चंस नहीं है। What does inclusive education entail, मतलब इंक्लूसिव एजुकेशन को ज़रूरी, वो उसको ज़रूरी करने के लिए किस काम की ज़रूरत है कि श्योर हमारा वो इंक्लूसिव एजुकेशन हो जाए। तो सेग्रीगेशन करना है, सेग्रीगेशन मतलब इंक्लूसिव एजुकेशन होता है जहाँ एक स्कूल में एक ही क्लास में दोनों बच्चे पढ़ते हैं, नॉर्मल एंड एबनॉर्मल। तो इसमें कह रहे हैं सेग्रीगेशन कर देना है, नहीं तो सेग्रीगेट करके नहीं पढ़ाना है हमें, बस बच्चों की जो नीड है उनको ध्यान में रखते हुए फैसिलिटी देनी है कि जो बच्चा जैसे पढ़ेगा उसे उस तरीके से पढ़ाना है। उनको क्या करना है, उनको कैटेगराइजेशन कर देना है student basis of their ability. तो ये तो बिल्कुल हमारा गलत है, उनकी एबिलिटी को देखकर उनका अलग-अलग ग्रुप कर देना। Standard curriculum for all learners, जब हमारे लर्नर्स अलग-अलग है तो स्टैंडर्ड करिकुलम कैसे होगा। तो हमें जो करिकुलम में वो एक्टिविटीज़ रखनी है जो सभी बच्चों के लिए यूज़फुल हो, जो एक बच्चा डिफरेंट वे से डिफरेंट मेथड से सीख सके। हम जब भी कोई चीज़ पढ़ाएंगे इंक्लूसिव एजुकेशन में तो एक चीज़ को कई तरीक़ों से कराएंगे, हो सकता है कौन सा बच्चा किस तरीके से सीख जाए। Provisioning of only vocational education, कि सिर्फ हम वोकेशनल एजुकेशन मतलब वो काम जो कारोबार की तरफ ले जाते हैं, जैसे क्राफ्ट वर्क या फिर इंजीनियरिंग में या फिर पॉलिटेक्निक, ये होता है वोकेशनल। कि सिर्फ उसमें हम क्या करेंगे, वोकेशनल एजुकेशन करेंगे लर्नर को विथ स्पेशल नीड।
तो ये भी हमारा रॉन्ग। फ्लेक्सिबिलिटी इन करिकुलम, ये ठीक है कि हमें जो करिकुलम है वो फ्लेक्सिबल रखना है, एक लचीला रखना है कि जो टाइम के साथ, ज़रूरत के साथ जिसको चेंज कर सके as a result of recognise recognitions of individual difference. तो यही हमारा बेस्ट आंसर है। What is the role of evidence in critical thinking? Evidence should be accepted without analysis, कि जो बिना एनालिसिस के तो हमें एक्सेप्ट नहीं करना। Evidence should be evaluated in a logical और सिस्टमेटिक वे में हमें क्या देखना है, लॉजिक भी लगाना है और सिस्टमेटिक वे भी, तो ये हमारा ट्रू आंसर है। Read the following statement, choose the correct option. Assertion कि जीन पियाजे और Vygotsky different in their perspective on influence, कि मतलब उनका अलग अलग अपने अपने हिसाब से अलग पर्सपेक्टिव रहा है। इन्फ्लुएंस जो जोर देते हैं वो लैंग्वेज ऑन कॉग्निटिव डेवलपमेंट, क्योंकि जो हमारे वाइगोत्स्की है, वाइगोत्स्की कहते हैं कि पहले बच्चा क्या हमारा, कि पहले बच्चा लैंग्वेज सीखेगा, लैंग्वेज के बाद उसका माइंड का डेवलपमेंट होगा, माइंड मतलब कॉग्निटिव से रिलेटेड। लेकिन जो जीन पियाजे है वो कहते हैं पहले बच्चा मैच्योर होगा, कि मैच्योर होगा जब वो काबिल होगा तभी बाद में सीखेगा, जब उसका कॉग्निटिव डेवलपमेंट हो जाएगा। तो इनके अलग अलग पर्सपेक्टिव रहे, तो ये तो ट्रू है कि हाँ रहे हैं। इसका रीज़न ये है कि जो डिस इन डिस्कवरी लर्निंग, जिसमें बच्चा कुछ खोज करके सीखता है, प्रोवाइड टीचर को प्रोवाइड करनी चाहिए अपॉर्चुनिटी स्टूडेंट को जो ड्राइव करें इंफॉर्मेशन खुद से। ये भी ट्रू है, लेकिन ये दोनों एक दूसरे से कहीं भी मैच नहीं हो रहे, तो सिर्फ हम देखेंगे A and R is true, both A and R is true, R is not correct explanation of A. In progressive education, in progressive classroom the student, कि प्रोग्रेसिव क्लासरूम में स्टूडेंट कैसा होता है। डोंट आस्क मैनी क्वेश्चन, कि अगर वो प्रोग्रेसिव में है तो उसको ज़्यादा क्वेश्चन नहीं पूछने हैं, तो ये तो रॉन्ग है। क्यों नहीं पूछने, क्वेश्चन पूछेगा तभी तो वो समझेगा। क्वेश्चन वही बच्चे नहीं पूछते मोस्टली जिनकी समझ में ही कुछ नहीं आता, जब कुछ समझेगा तभी तो डाउट आएगा। Ask question to the teacher, तो ये ठीक है कि हाँ भी हो सकता है, पूछना है। Ask question to each other, हाँ बच्चों को फिर एक दूसरे से क्वेश्चन भी पूछने चाहिए प्रोग्रेसिव एजुकेशन में। तो आस्क देम सेल्फ क्वेश्चन, खुद से भी। सिर्फ हमारा ए रॉन्ग था जिसमें था कि क्वेश्चंस नहीं पूछने, तो ए को छोड़ के जो भी हमारा है उस पर ऑप्शन, तो ये हमारा बी सी डी ये तीनों राइट था, सिर्फ ए गलत था जिसमें कहा था कि क्वेश्चन नहीं पूछने हैं। Expectation associated with being male और फीमेल, कि जो हम एक्सपेक्टेशन लगा लेते हैं पहले ही कि मेल या फीमेल से, वो किस चीज़ को रिफर करता है। और these are learn, और ये कहाँ से सीखते हैं, तो जेंडर कॉन्स्टेंसी, तो जेंडर कॉन्स्टेंसी तो नहीं है। जेंडर कॉन्स्टेंसी होता है जब बच्चा ये समझ सकता है कि जैसे कि हम कपड़े बदलते हैं इस तरह हम अपने जेंडर नहीं बदल सकते, वो आता है हमारा जेंडर कॉन्स्टेंसी। तो उसकी बात नहीं है, यहाँ एक्सपेक्टेशन लगाने की बात है जो हम पहले से ही एक्सपेक्ट कर ले कि जैसे ये एक्टिविटी है तो ये मेल करते हैं, हार्ड वर्क मेल करेगा, जो फीमेल है वो हाउस वर्क करेगी, इस तरह टाइप। तो सेकंड वाला ये हमारे ठीक लग रहा है कि जेंडर रोल्स की बात हो रही है, ये रिफर करता है gender role these are learn जो सीखे जाते हैं throughout childhood into adulthood, कि जैसा बच्चा चाइल्डहुड में आता है वहीं से वो सीखने लग जाता है। जैसे उसकी ड्रेस को लेके कि ये लड़कियों का है, ये फ्रॉक लड़की पहनेगी, या फिर ये जो डॉल है इससे लड़की सीखेगी। चाइल्डहुड से वो अडल्टहुड तक क्या है इसको सीखता है। एडल्टहुड में ऐसा होता है कि तुम लड़की थोड़ा ना जो रो रहे हो, तो इस तरह करके हम ये सीखते हैं बात। तो हमारा यहाँ पे सेकंड वाला right answer. Gender stereotype and only during middlehood, तो ओनली वाले अक्सर गलत होते हैं, हमें अच्छे से पढ़ लेना है। ओनली वाले जो केवल करके बात करें। Gender bias mainly during earlyhood, तो हमारा सेकंड ही राइट आंसर है। Which of the following view about intelligence support respectful consideration of a diversity among learner, कि कौन सा इसमें से ठीक है जो सपोर्ट करता है इंटेलिजेंसी को कि डाइवर्सिटी लर्नर में अलग अलग जो डिफरेंस होता है, डाइवर्सिटी होती है, वो अच्छी बात है। Intelligence not influence by genetic factor, तो जो इंटेलिजेंसी होती है, बुद्धि होती है, वो जेनेटिक उस पर डिपेंड करता है। अगर पेरेंट्स उसके इंटेलिजेंस होते हैं तो बच्चे भी इंटेलिजेंस होते हैं। तो नॉट आ गया तो रॉन्ग हमारा। Intelligence not influence by environment, environment का भी बुद्धि पे असर पड़ता है। अगर बच्चा किसी फील्ड में अच्छा है और उसको ट्रेनिंग दे दी, अच्छा इन्वायरमेंट दे दिया, तो वो और भी उसमें बेस्ट हो जाएगा। आईक्यू तो इसमें नॉट आ गया इसलिए ये भी रॉन्ग हो गया हमारा। IQ test are only the measure of intelligence, कि जो आईक्यू टेस्ट है वो सिर्फ इंटेलिजेंसी को मेजर करता है। तो जो आईक्यू टेस्ट है एक वो आइडिया लगाता है, पूरा मेजर नहीं होती intelligence. Intelligence is a multi dimensional and can be change, तो ये हमारा फोर्थ वाला राइट है कि जो हमारी इंटेलिजेंसी है वो मल्टी डायमेंशनल हो सकती है। कोई डांस में अच्छा है तो कोई क्रिकेट में, तो कोई पढ़ने में, तो ये मल्टी डायरेक्शन में हो सकती है इंटेलिजेंसी। और and can change over time, और टाइम के साथ भी बदल सकती है। जैसे कोई बच्चा किसी चीज़ में अच्छा नहीं था, उसने ट्रेनिंग ली, उसको अच्छा इन्वायरमेंट दिया, उसने मेहनत करी, तो वो उसको में अच्छा हो सकता है। तो ये can change over time.
Who among the following criticised the concept of general intelligence and proposed alternative theory? तो इनमें से ये हमारे कुछ साइकोलॉजिस्ट हैं कि कौन सा इसमें किसने ये जो जनरल इंटेलिजेंसी है उसको गलत ठहराया है और दूसरी थ्योरी दी है अल्टरनेट थ्योरी। तो जीन पियाजे ने तो ऐसी कोई बात नहीं करी, ना वाइगोत्स्की ने। दो हमारे ये है चार्ल्स स्पेयरमैन, इन्होंने दो इंटेलिजेंसी की बात करी थी। जो स्पेयरमैन है उन्होंने एक जनरल इंटेलिजेंसी और स्पेसिफिक इंटेलिजेंसी, इंटेलिजेंसी को दो पार्ट में बांटा है। जनरल वाली कहते हैं कि सब में ही जनरल तो होती है, लेकिन उसके साथ एक स्पेसिफिक भी होती है कि किसी एक फील्ड में वो स्पेशल होते हैं। जनरल जो सब में होती है और एक किसी फील्ड में स्पेशल होते हैं। लेकिन ये जो इनकी ये जो थ्योरी थी, इनको, इसको क्रिटिसाइज करते हुए हॉवर्ड गार्डनर ने अपनी एक थ्योरी दी थी जिसमें उन्होंने एट मल्टीपल इंटेलिजेंसी की बात की है। तो इसका आंसर हुआ हमारा फर्स्ट वाला, क्योंकि हॉवर्ड गार्डनर ने इसको क्रिटिसाइज किया था। लेकिन अब हम इनकी थोड़ी सी आठ इंटेलिजेंसी देख लेते हैं कि क्या था। जो, ये जो थी हमारी ये मल्टीपल डायमेंशनल इंटेलिजेंसी है। एट टाइप की इंटेलिजेंसी इसमें बात की है एनसीईआरटी की बुक्स में, हॉवर्ड गार्डनर ने दी है ये। तो इन्होंने इसमें कहा है each of these intelligence are independent of each other, कि एक इंटेलिजेंसी दूसरी इंटेलिजेंसी से इंडिपेंडेंट है। इंटेलिजेंसी सिंगल एंटिटी नहीं है। Teacher can teach in multiple way. General intelligence को बोला है इन्होंने हेरिडिटी से होती है ये वाली, कि जो पेरेंट्स में थी तो जनरल इंटेलिजेंसी उस काम की बच्चों में आ जाएगी। स्पेसिफिक इंटेलिजेंसी को बोलते हैं कि वो इम्प्रूव करनी पड़ती है हमें ट्रेनिंग वगैरह लेके। तो एट टाइप हम डिस्कस कर लेते हैं शॉर्ट में कि क्या हमारे टाइप रहे थे। लिंग्विस्टिक इंटेलिजेंसी सबसे पहले ये कहते हैं जिसमें क्या होती है, भाषीय बुद्धि बोलते हैं इसको, लैंग्वेज को समझने की और बहुत जल्दी से लैंग्वेज सीख लेता है ये। जैसे पोइट या राइटर लैंग्वेज का यूज़ जानते हैं, लॉजिकल मैथमेटिक है ये। फिर हमारा आता है इसमें स्पेशियल इंटेलिजेंसी। स्पेशल में होता है कि समझ होती है उन्हें, जो ये आर्किटेक्चर होते हैं या फिर होम डेकोरेटर उसकी। तो इसकी हम जो बात है कभी डीपली में अलग से जब हम पढ़ेंगे उसमें भी करेंगे कि जो मेन मेन फोकस है कि जैसे जीन पियाजे की हो गया, हमारा वाइगोत्स्की हो गया, और वाइगोत्स्की से अलग हमारे काफ़ी सारे साइकोलॉजिस्ट एजुकेशनिस्ट जो CTET में पूछे जाते हैं उनकी अलग से वीडियोस क्लिप बना के बात करेंगे। तो अब हम अपने क्वेश्चन पे बैक आते हैं। फ्रेंड्स, कॉर्बल लॉरेंस कोहलबर्ग की जो थ्योरी है, ये उसको जो क्रिटिसाइज़ किया था वो किया था इनकी स्टूडेंट ने, कैरोल गैलिवियन ने। तो क्यों किया था वो रीज़न देखते हैं। हमें पता था उन्होंने इस बात पर करा था कि उन्होंने फीमेल को अपने एक्सपेरिमेंट में नहीं रखा था, ओनली मेल स्टूडेंट पर उन्होंने एक्सपेरिमेंट किया था। नॉट अप्लाइंग क्वांटिटेटिव मेथड नहीं, ignoring ignoring gender difference in a moral reasoning, तो यही उनकी बात थी, उन्होंने इग्नोर किया था जेंडर डिफरेंस को। Presenting stage theory moral development, ये भी रीज़न नहीं था। Collecting data by means of real life situation, तो ये भी रीज़न नहीं था। बस वो एक जेंडर वाला था कि उन्होंने जो मेल ही को रखा था अपने एक्सपेरिमेंट में। ये मैं इससे जो पहले वाली जो वीडियो बनाई थी उसमें पूरा एक्सप्लेन करा था हमने।
General principle of learning suggest that student learn better if a teacher. एक इसमें से हमें ये फोर हमारे पास प्रिंसिपल दिए हैं, जिसमें हमें देखना है कि कौन सा प्रिंसिपल ये कहता है कि बच्चा अगर टीचर सिखाएगी तो ये वाला तरीका से बच्चा अच्छा सीखेगा। फर्स्ट हमारा है first discuss what is not known to student, कि पहले बच्चे से हम को वो चीज़ सिखाएंगे उसके बारे में डिस्कस करेंगे जो बच्चा नहीं जानता। तो ये नहीं होता, हमारा जो होता है नॉट नॉन आ गया। हम जो करते हैं cpd में या किसी पढ़ाने में नौ से अननोन की ओर जाते हैं। First introduce the concept in its symbolic form, कि जो पहले हम कोई कॉन्सेप्ट सिखाएंगे तो सिम्बॉलिक फॉर्म में, तो ये then move to it physical form, कि बाद में फिजिकल जाएंगे। जैसे कि अगर हम बच्चे को अल्फ़ाबेट सिखा रहे हैं, ए बी सी डी सिखा रहे हैं, तो पहले क्या हम उसको ए बी सी डी दिखा देंगे कि ए ऐसे होता है, बी ऐसे होता है, ये करेगा, और फिर बाद में उसको फिजिकल फॉर्म की बाद में उसको एप्पल दिखाएंगे। तो ऐसा नहीं होता, पहले फिजिकल फॉर्म, पहले उसके हाथ में हम एक एप्पल देंगे, उसको एप्पल दिखाएंगे, फिर उसकी पिक्चर, एंड then हम लास्ट में आते हैं सिंबल पर। तो ये भी हमारा रॉन्ग है, क्योंकि स्टूडेंट इस वाले तरीके से भी ज़्यादा अच्छे से नहीं सीखता। First introduce the concept overall, कि सबसे पहले हम ओवरऑल जो वो कॉन्सेप्ट है उसके बारे में बताएंगे, देन मूव ऑन, और जब जाके हम इंट्रिकेसीज ऑफ it, बाद में जाके हम क्या करेंगे, कॉम्प्लिकेटेड या फिर जो पार्ट होगा, डिफ़िकल्ट पार्ट होगा डिटेल में, वो हम बाद में जाएंगे। ठीक है, तो ये वाला हमारा ठीक आंसर लग रहा अभी तो, कि पहले क्या करेंगे हम इसमें ओवरऑल एक समरी टाइप में थोड़ा सा आइडिया दे देंगे और फिर जाके उसकी डिटेल में जाएंगे। फोर्थ आता है हमारा first discuss the concept in term of logic and reason and then grant opportunity to verify idea. तो ये भी बाद की बात होती है, पहले ये वाला हमारा थर्ड ठीक है।
A teacher want to help her student develop metacognitive skill. एक टीचर अपने स्टूडेंट की मेटा कॉग्निटिव स्किल को डेवलप करना चाहती है। Which of the following strategy जो होगी ज़्यादा इफेक्टिव होगी? हमारे पास चार स्ट्रेटजी हैं। तो मेटा कॉग्निटिव स्किल क्या होता है? मेटा कॉग्निटिव स्किल में आता है कि जिसमें थिंकिंग अबाउट थिंकिंग, कि जो बच्चा सोच रहा है उसके बारे में और सोचे, उसको और अच्छे से एनालाइज करे, बहुत ध्यान से सोचे, ये आता है मेटा कॉग्निटिव स्किल। कि कोई डिसीज़न ले लिया उसके बारे में फिर सोचना, इस टाइप में। एनकरेज स्टूडेंट, तो ये जब टीचर को डेवलप करनी है स्टूडेंट में, एनकरेजिंग करना है स्टूडेंट को कि reflect on their own learning, कि वो अपनी लर्निंग पे रिफ्लेक्ट करे कि वो कैसा सीख रहा है, खुद से वो एनालाइज करे और इवेल्यूट करे अपने प्रोग्रेस को। तो जब बच्चा अपने पे रिफ्लेक्ट करेगा, उसको देखेगा कि उसने कितना प्रोग्रेस करा, तो यहाँ पे वो अपने बारे में सोचेगा। तो यहाँ पे ये इसका ठीक आंसर लग रहा है। नीचे का ऑप्शन भी देख लेते हैं। Providing frequent grade and feedback, मतलब टीचर उसको क्या देगी, ग्रेड्स देगी और फीडबैक देगी, मोटिवेट करेगी स्टूडेंट को। तो ग्रेड का यहाँ पे हमारा cpd से कोई रिलेशन नहीं कि ग्रेड के लिए ही नहीं हमें पढ़ाना है। Assigning task to student memorise, तो ये मेमोराइज वाला भी हमारा गलत आ जाएगा। रिपीट इंफॉर्मेशन, तो बच्चे को हमें कोई रट्टू नहीं बनाना कि बस वो रट कर पास हो जाए, उसकी थिंकिंग डेवलप करनी है हमको कि वो जो सोचे उसका स्टाइल इम्प्रूव हो सके सोचने का। Providing student with detail and perspective instruction for all learning task, कि बच्चे को डिटेल में पर्सपेक्टिव इंस्ट्रक्शन देने, तो ठीक ये भी, लेकिन मेटा कॉग्निटिव स्किल के लिए ये हमारा ज़्यादा बेस्ट है। Teacher should ask student identify their own example and non example of concept for strengthening the concept. जब टीचर कुछ पढ़ाती है या समझाती है तो उसको क्या करना चाहिए, बच्चों से पूछना चाहिए उस चीज़ के एग्जाम्पल और नॉन एग्जाम्पल, तो कि ये बच्चे के स्ट्रेंथ बनाता है कॉन्सेप्ट पे। तो बात हमारी बिल्कुल ठीक है, लेकिन हम बात करते हैं एग्जाम्पल का, तो हमको पता है, नॉन एग्जाम्पल क्या होता है। तो जैसे टीचर पढ़ाती है, अगर living thing non living thing, living thing पढ़ाया टीचर ने और पूछा चलो लिविंग थिंग के एग्जाम्पल दो, बच्चों ने दिया कैट, ह्यूमन, प्लांट, तो फिर आप टीचर पूछे नॉन एग्जाम्पल दो, कि नॉन एग्जाम्पल दो, तो अब बच्चे बोलेंगे जैसे वुड, प्लास्टिक बॉटल, ये हो गए उसके नॉन एग्जाम्पल। तो ये तो हमारा ट्रू है फर्स्ट वाला, ठीक है। Thinking of example lead to strengthening concept while non example tend to confuse, कि जो नॉन एग्जाम्पल होते हैं वो कंफ्यूज करते हैं, तो ये तो बात बिल्कुल गलत है। नॉन एग्जाम्पल जो होते हैं वो और अच्छे से समझाते हैं हमारे कॉन्सेप्ट को, तो हम कहेंगे A is true and R is false.
दोनों तो ट्रू नहीं है हमारा, A is true but R is false. अब दोबारा से हमारे पास इसी टाइप के क्वेश्चन आ गए असर्शन रीज़न वाले, और यही आजकल बहुत क्वेश्चन आते हैं C T cdp में, तो हमें अच्छे से इन्हें समझ लेना है कि कैसे करना है। Teacher should work hard to break down students stereotype of a particular ethnic group. तो ये बात तो हमारी बिल्कुल ट्रू है कि टीचर को मेहनत करनी चाहिए कि वो ब्रेक डाउन कर सके स्टूडेंट के स्टीरियोटाइप्स किसी भी एक पर्टिकुलर ग्रुप को लेकर। तो स्टीरियोटाइप क्या होता है, हम इसकी बात करेंगे। स्टीरियोटाइप होता है किसी भी पर्टिकुलर ग्रुप को लेकर, जैसे जेंडर में भी होता है, ये कास्ट में भी होता है कि हम मान लें इस कास्ट के जो लोग होते हैं वो अच्छे नहीं होते, या फिर इस कास्ट के लोग बहुत खर्चीले होते हैं। तो ये पहले से पहले एडवांस में एक उनकी क्या धारणा बना लेना, या फिर हम, हमने माना कि जो फीमेल होती है, जैसे एक धारणा बन चुकी है जो फीमेल होती है वो नर्स, नर्स में अच्छा वो करती है कि नर्स जो होती है वो फीमेल ही होनी चाहिए। हो सकता है कोई मेल भी नर्स का अच्छा काम कर दे, या फिर इंजीनियरिंग में मेल होने चाहिए। तो ये होती है स्टीरियोटाइप। या फिर गर्ल्स का जो नेचर होता है वो बहुत अच्छा रहता है कंपैरिजन टू बॉय, तो ये स्टीरियोटाइप है। हो सकता है कि कोई और बॉय उस किसी लड़की से ज़्यादा अच्छा नेचर हो, तो कोई भी हो सकता है कोई एक्टिविटी दोनों जेंडर में से कोई भी कर सकता है। तो यह हमें इसको ब्रेक डाउन करना है इस सोच को, तो ये तो ट्रू आंसर है। इसका रीज़न ये है कि जो एजुके की एजुकेशनल ऑब्जेक्टिव, कि एजुकेशन का जो उद्देश्य है मेन, वो अनेबल करना है स्टूडेंट को कि वो इंगेज कर सके क्रिटिकल सेल्फ रिफ्लेक्शन, कि खुद से क्या कर सके, रिफ्लेक्शन कर सके खुद का क्रिटिकली और भी। तो हाँ, ये दोनों ही बात ठीक है और एजुकेशन इसका काम कर रही है। जैसे कि आपने देखा होगा एनसीईआरटी बुक्स में जो होता है, अब, अब एनसीईआरटी बुक्स में क्या दिखाते हैं कि जो एक्टिविटीज़ है वो जेंडर रोल पे बेस नहीं है। एक एनसीईआरटी में चैप्टर है द जंक सेलर, तो उसमें दिखाया वो कबाड़ी वाली क्या एक फीमेल है जो अपनी जंक सेलर की दुकान है जिसकी। तो ये क्या, ये एजुकेशन के थ्रू भी ये काम हो रहा है। तो ये दोनों ही ट्रू है और एक दूसरे से रिलेटेड है। तो इसका आंसर आएगा हमारा both A and R true and R is a correct explanation of A. What is the difference between mastery goal and performance goal? क्या डिफरेंस है? तो हमने मास्टरी गोल्स और ये वाला पहले भी क्वेश्चन आया था, इससे पहले जो हमने पीवाईक्यू सॉल्व किया था। तो मास्टरी गोल वो होता है जिसमें, जिसमें हमें मास्टरी करते हैं, अपनी स्किल का डेवलपमेंट करते हैं। ये इंट्रिंसिक होता है, हमारे अंदर से होता है, कुछ सीखने की चाहत, कुछ करने का। इसका जो लालच होता है वो बाहर से नहीं होता, ना किसी रिवॉर्ड से, ना किसी डर से कि पास होना है। तो ये होता है मास्टरी गोल और यही बेस्ट होता है।
दूसरा होता है परफॉर्मेंस गोल। परफॉर्मेंस मतलब उसको परफॉर्म करना है कि पोजीशन लानी है, फर्स्ट सेकंड या कोई भी पोजीशन की टारगेट है, उसे पोजीशन चाहिए, परफॉर्मेंस अच्छी करनी है, मतलब लोगों को दिखाने के लिए उसको काम करना है, प्राइज़ जीतना है। तो इसका जो काम होता है वो होता है बाहर से। परफॉर्मेंस गोल बाहर का लालच, तो यह होता है एक्सट्रिंसिक मास। अब देखते हैं इनमें difference. Mastery goal focus improving on one own skill. हाँ ठीक है, यहाँ तक तो बात हमारी कि मास्टरी गोल खुद की स्किल को डेवलप इम्प्रूव करने पे फोकस रखता है, उस अपनी स्किल को समझता है of a task, while performance goal focus achieving high grade और रिसीविंग एक्सटर्नल रिवार्ड। तो ये वाला हमारा ही फर्स्ट ऑप्शन ही बेस्ट है। Mastery goal focus avoiding failure, failure कि जो अगर हम हमारा मास्टरी गोल है उसका फोकस रहता है वो फेल होने से बच जाए। तो मैं आपको बता दूं कि हमारे तीन टाइप के गोल्स होते हैं। था एक होता है अवॉइडिंग फेलियर, कि फेल होने से किसी भी तरह पास हो जाए, जिसमें बच्चा ये रहता है कि मैं बस पनिशमेंट से बच जाऊं, मैं तानों से बच जाऊं, किसी भी तरह क्या मैं पास हो जाऊं। फिर सेकंड नंबर पर आता है परफॉर्मेंस, कि मुझे अच्छी परफॉर्म करनी है, और परफॉर्मेंस से भी ऊंचा होता है mastery goal. Mastery goal focus gaining approval from other, कि दूसरों से वो अप्रूवल कराने का। Mastery goal are focus gaining approval from other while performing goal focus on avoiding failure. Avoiding failure, avoiding failure वाला ही करेगा। Mastery goal are focus on achieving certain level performance, तो फिर वो मास्टरी गोल नहीं है जो क्या करे अचीविंग की लेवल, उसको जो परफॉर्मेंस का लेवल बढ़ाना है। तो हमारा फर्स्ट वाला यहाँ पे ट्रू आंसर है। Which of the following is an example of intrinsic motivation. तो अभी हमने इंट्रिंसिक की मोटिवेशन की भी बात करी थी कि इंट्रिंसिक मतलब अंदर से मोटिवेट है बच्चा, तो अंदर से अगर मोटिवेट है तो वो कौन क्या करेगा, तो हमें पता है वो अपनी स्किल पे काम करेगा, मास्टरी गोल वाले ही है। Playing a musical instrument for a personal enjoyment, कि वो अगर म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट प्ले करता है तो पर्सनल इंजॉयमेंट के लिए, तो राइट वो अपने लिए करता है जो करता है। Complete the project impress the teacher, तो ये फिर हो जाता हमारा, तो आता इसमें एक्सटेंसिक की बाहर के लिए। Study to avoid being scolded, तो ये भी हमारा बाहर से मोटिवेटेड है बच्चा, टीचर की डांट से बचने के लिए, ये भी हमारा एक्सट्रिंसिक मोटिवेशन है। Participate in a competition for prize, तो ये भी नहीं, हमारा इंट्रिंसिक है जो हमें अंदर से होता है, तो वो ये वाला है, पर्सनल इंजॉयमेंट के लिए करता है।
According to पियाजे the four qualitatively different stage. Illustrate किया है उन्होंने कि जो children's mind are miniature, तो मिनी नेचर उन्होंने नहीं कहा है एडल्ट का, कि जो बच्चों का माइंड है वो बड़ों ही जैसा, छोटा नहीं, छोटा है सिर्फ है बड़ों ही जैसा, तो ऐसी बात नहीं कही। Very vastly across the various culture in the world, कि जो हमारा ये स्टेजेस है डेवलपमेंट की अलग-अलग होती है वर्ल्ड में, अलग-अलग कल्चर के हिसाब से, तो ये वाली बात भी उन्होंने नहीं की है। Are dependent upon the genetic code of a children, कि जेनेटिक पे ही डिपेंड होता है, तो जेनेटिक पे नहीं, इन्वायरमेंट और जेनेटिक दोनों पे डिपेंड होता है। Represent universal pattern of a development of children, तो हाँ उन्होंने ये कहा है कि जो यूनिवर्सल पैटर्न को बोला है कि जैसे कोई पैटर्न होता है डेवलपमेंट का, कि पहले बच्चा किसी चीज़ को क्या देखेगा, फिर वो देख, देखेगा, उसको टच करेगा, फिर उसके बारे में वो सोचेगा, फिर उसमें क्या सुनेगा, बोलेगा, इस टाइप में। तो यूनिवर्सल पैटर्न होता है कि पैटर्न सेम होगा, सिर्फ उसकी क्या हो सकती है स्पीड और जो टाइम है वो थोड़ा चेंज हो सकता है। जैसे पहले अगर बच्चा बैठना सीखा तो फिर वो क्या करेगा, फिर वो चलना सीखेगा, फिर लास्ट में रनिंग। ऐसा नहीं होगा कि जैसे हमारे इंडिया में पहले बैठना सीखते हैं तो किसी और कंट्री में क्या हुआ कि पहले वॉक करना सीखते हैं जब बैठते हैं। तो यूनिवर्सल पैटर्न का मतलब है कि कहीं भी हो पूरी दुनिया में जो पैटर्न है वो सेम रहेगा, कि फर्स्ट स्टेज में आएगा, फिर सेकंड में, फिर थर्ड में। ये जैसे लाइव वाइगोत्स्की, जीन पियाजे, कोहलबर्ग, ये इतनी इंपॉर्टेंट थ्योरी है कि हर उसमें उसका क्वेश्चन आंसर हर ईयर देखने को मिलते हैं। तो पहले है जब हमारी ये जो ctet के हमारे प्रीवियस ईयर है ये लगाने के बाद हम क्या करेंगे, इन थ्योरी को भी पढ़ लेंगे एक बार, ताकि हम पूरा डिटेल में कि कैसे कैसे क्वेश्चन इनसे बनते हैं। लाइव वाइगोत्स्की बिलीव that development, कि लाइव वाइगोत्स्की बिलीव करते हैं, तो हमें पता होना चाहिए जो लाइव वाइगोत्स्की है वो किसको पे वो करता है हमारा एस सी एल, कि बच्चा क्या करता है सोशल से कोलैबोरेट होके लैंग्वेज से सीखता है। तो देखते हैं वाइगोत्स्की का डेवलपमेंट किस पे है। इज़ अनफोल्डिंग जेनेटिक प्रोग्राम, तो जेनेटिक की बात वाइगोत्स्की नहीं करते हैं, वाइगोत्स्की करते हैं सोशल की कोलैबोरेट सीखना या फिर लैंग्वेज होकर सीखना। डिसकंटिन्यूअस इन नेचर, तो कंटिन्यूस डिसकंटिन्यूस की कुछ बात नहीं करी उन्होंने। Result directly from the maturation, result directly from social interaction. जब भी हमें ये सोशल कोलैबोरेट या फिर हमें मिलता है हमारा लैंग्वेज, तो वाइगोत्स्की का इन्हीं तीन में से कोई ना कोई आंसर होगा, सोशल हुआ या हमारा कोलैबोरेट करके या लैंग्वेज, तो हमारा फोर्थ वाला आंसर ठीक है।
Which of the following is a limitation of Piaget theory of cognitive development. Limitation मतलब होता है कमी, कि पियाजे की जो डेवलपमेंट थ्योरी है कॉग्निटिव, कॉग्निटिव डेवलपमेंट, उसमें क्या लिमिटेशन है। It does not account for individual difference in cognitive development, कि जो इंडिविजुअल की हर इंसान का जो डेवलपमेंट होता है वो अलग-अलग होता है, उन्होंने उस पर बात नहीं की है। It over emphasize the role of language, उन्होंने ज़्यादा जोर दे दिया कि जो रोल है लैंग्वेज का इन कॉग्निटिव डेवलपमेंट, तो उन्होंने लैंग्वेज की बात नहीं करी है। बल्कि जो पियाजे है वो कहते हैं पहले बच्चे का ब्रेन का डेवलपमेंट होता है वो मैच्योर होता है, फिर बाद में वो लैंग्वेज सीखता है। It does not account for a role of biological factor, कि बायोलॉजिकल फैक्टर को नहीं दिया रोल। फोर्थ है हमारा, it does not account for a influence of culture and social factor on cognitive development, कि इन्होंने एज पे कोई बात नहीं करी कि जो बच्चे का माइंड है उसका जब डेवलपमेंट होता है तो उस पर कल्चर और सोशल फैक्टर का भी इम्पैक्ट पड़ता है, तो यही उनकी क्या है लिमिटेशन है। उन्होंने जो कॉग्निटिव में ऐसी कोई बात नहीं करी थी, ये बात वाइगोत्स्की ने की है। Every year Lata cla-, class 7 teacher invite a female math professor and a male nurse to her class to discuss career in these field. कि जब करियर डिस्कशन होता है स्कूल में तो क्लास में, तो लता क्या करती है, एक टीचर है जो हर साल किसको बुलाती है, अगर मैथ का प्रोफेसर बुलाएगी, वो मैथ के बच्चों मैथ ऐसा है, मैथ्स को हमें पढ़ना चाहिए, तो फीमेल को बुलाती है वह। और अगर नर्स की बात करो तो वहाँ पे मेल, किसी मेल को ही बुलाती है जो नर्स का वर्क करते हो, नर्स हो, तो ऐसा करती है वह। ठीक है, ये बात करना चाहिए, क्योंकि इसमें देखो क्या होता है, जब बच्चे देखेंगे कि फीमेल टीचर और वो मैथ्स की, तो जो गर्ल्स होगी उनमें क्या है, एक एनकरेज होगी वो उनको देख के कि हाँ हम भी मैथ्स को अच्छे से सीख सकते हैं, ये मैम भी तो सीख रही है। क्योंकि एक हमने एक धारणा बना ली है कि जो मैथ्स होती है उसमें लड़के ही अच्छे होते हैं, तो यहाँ से बच्चों की वो जो उनके माइंड में बन चुकी है सोसाइटी की बात, वो क्लियर हो जाएगी कि नहीं फीमेल भी इसमें अच्छा वर्क कर सकती है। और जब वो देखेंगे कि एक मेल जो है वो नर्स है, तो वहाँ पे वो समझ जाएंगे कि ये जो वर्क है कोई भी कर सकता है, ये जेंडर पे बेस नहीं है। तो ये हमारी पॉजिटिव बात है। इसका रीज़न ये है जेंडर डिफरेंस आर इन्नेट, ये जो जेंडर का डिफरेंस आजकल चला है सोसाइटी में हमारे, वो इन्नेट जन्म से है, not acquired through society, society ने नहीं बनाया, तो ये रॉन्ग है। क्योंकि जो जेंडर है, जेंडर एक सोशल टर्म है जो सोसाइटी ने ही बनाई है। तो हमारा आंसर होगा A is true but R is false, A is true but R is false. तो हमारा सेकंड वाला राइट आंसर।
Which of the following statement correct in context of hearing impairment, मतलब बच्चे को सुनने में प्रॉब्लम है तो उससे रिलेटेड कौन सा यहाँ पे ठीक है। All student with hearing impairment need to use sign language to communicate, कि जितने भी बच्चे हैं जब उनको हियरिंग इम्पेयरमेंट होती है तो उनको यूज़ करना चाहिए साइन लैंग्वेज का बातचीत करने के लिए। Hearing impairment can affect a children ability to communicate effectively, कि अगर बच्चे को ऐसी प्रॉब्लम है तो वो उसकी इफ़ेक्ट कर सकती है कम्युनिकेट एबिलिटी को लेकर। तो हाँ देखो, जब बच्चे को सुनने में प्रॉब्लम होगी, अगर वो सुनेगा कम तो उसकी जो वोकेबलरी होगी, बातचीत करना जो बच्चा सीखता है वो सोसाइटी के बीच रह के सीखेगा। जब वो गेन ही नहीं कर पाएगा ज़्यादा तो फिर वो बोलेगा कहाँ से, तो हाँ उसके कम्युनिकेट करने में प्रॉब्लम होएगी। तो ये हमारा यहाँ पे ठीक लगा हमें। Hearing impairment of a child can be reliable test making loud noise near the child, तो क्या उसके पास ऐसे चिल्लाना चाहिए, तो ये गलत है हमारा। Hearing impairment always due to physical problem, कि हमेशा फिजिकल प्रॉब्लम ही होती है कि नहीं, कोई दूसरी प्रॉब्लम भी हो सकती है। तो हमारा सेकंड वाला right answer. Which of the following set correctly mention the characteristic of which student who are gifted typically differ from other student in a class. तो गिफ्टेड बच्चा उस बच्चे को कहते हैं जो अपनी क्लास में और बच्चों के मुकाबले जल्दी सीखता है। माना टीचर ने कोई चीज़ सिखाई तो उस बच्चे ने जल्दी कैच कर लिया कि मैम ने क्या पढ़ाया, कैसे सिखाया, वो थोड़ा अपने जो साथ वाले बच्चों से थोड़ा एडवांस लेवल पे होता है, तो उसे गिफ्टेड कहते हैं। तो गिफ्टेड की जो निशानी है हम देख रहे हैं इसमें कौन सी है, एडवांस डेप्थ ऑफ अंडरस्टैंडिंग, समझने की एडवांस होती है, हाँ ठीक है, गहराई में समझता है। फास्ट पेस ऑफ लर्निंग, जो स्पीड होती है उनकी वो फास्ट होती है, ठीक है। हायर डिपेंडेंसी ऑन अदर, कि वो समझने के लिए दूसरों पे ज़्यादा डिपेंड होते हैं, हायर तो ज़्यादा डिपेंड नहीं होते, तो ये हमारा रॉन्ग। रैपिड फिजिकल डेवलपमेंट, कि उनका जो फिजिकल डेवलपमेंट होता है वो तेज़ी से होता है। तो इसमें भी ज़रूरी नहीं कि जो गिफ्टेड बच्चा होगा वो फिजिकल डेवलपमेंट भी उसका जल्दी होगा। तो ए एंड बी हमारा यहाँ पे हमें राइट लगा है, इसका ऑप्शन देखते हैं। बी सी तो नहीं, हमारा ए बी था। अब आता है in context of inclusion curriculum learning expectation are the same in dash while in they are different. तो इंक्लूजन का कॉन्टेक्स्ट देखते हैं सबसे पहले हम इंक्लूजन करिकुलम। इंक्लूजन करिकुलम वो होता है जिसमें हम सभी बच्चों को एक साथ लेके चलते हैं। जैसे हो गया हमारा नॉर्मल और डिसेबिलिटी वाले बच्चे खुद एक ही क्लास में पढ़ा रहे हैं, लेकिन जो उनका जो करिकुलम होगा वो हम ऐसा डिज़ाइन करेंगे उसमें वो एक्टिविटी भी रखेंगे जो डिसेबल बच्चों के लिए भी हो और उसमें जो नॉर्मल है वो भी साथ मिलकर सीख सके। तो जो Inclusion curriculum learning expectation are a same in, किसमें सेम होना चाहिए जब उसको मॉडिफाई करें हम, और डिफरेंट किस चीज़ में होना चाहिए, हमारा सेम होना चाहिए वो हमारा एकोमोडेशन में। और एकोमोडेशन होता है जब किसी चे-, किसी चीज़ को हम थोड़ा बहुत चेंज करके थोड़ा और एडअप कर लेते हैं, मतलब बच्चे की जहाँ पे हमें ज़रूरत लगी कि ये वाली एक्टिविटी होनी चाहिए तो वहाँ पे हम एकोमोडेशन करें। आर डिफरेंट, और डिफरेंट होना चाहिए वो मॉडिफिकेशन में। According to constructivism theorist which of the following statement will not be correct, will not be. Exam में जैसे नोट देखो तो उसे हाईलाइट कर लेना आप अपनी पेंसिल वगैरह से, क्योंकि यहाँ पे मिस्टेक बहुत हो जाती है जल्दी में, क्योंकि हमारे पास कम टाइम रहता है करने के लिए पेपर। कंस्ट्रक्टिविज्म थ्योरी कहते हैं जहाँ पे बच्चा करके सीखता है उसको कहते हैं। तो इसमें कौन सा ठीक नहीं है। Learner construct knowledge in their social and culture context, कि जो सीखने वाले होते हैं सोसाइटी में रह के कल्चर के कॉन्टेक्स्ट में सीखते हैं, तो ये ठीक है, ये वाइगोत्स्की की बात है। इसमें एक शब्द सब्जेक्टिव में हम इसको इस तरह समझ सकते हैं, एक होता है इमोशन, इमोशनल, जो इमोशन होते हैं वो भी सब्जेक्टिव होते हैं। मान लिया जैसे कोई हमारा टीचर है तो हम उसको ग्रीटिंग करते हैं जब मिलते हैं, good morning ma'am, good afternoon, इस तरह कहीं रास्ते में भी अगर मिलेंगे, क्योंकि हमारा उनसे एक इमोशन है कि ये हमारे टीचर्स हैं। लेकिन हो सकता है वही टीचर अगर कहीं और किसी और बच्चे के सामने से जाए, वो उनको कुछ ना ग्रीटिंग करे ना बात करे, तो उनके लिए क्या वो एक नॉर्मल पर्सन है, और तो उनकी फीलिंग्स अलग हुई। तो क्या है, ऐसे ही नॉलेज भी सब्जेक्टिव होती है। Learner need to extrinsically motivated to ensure effective learning, कि लर्नर को क्या बाहर से बाहर से मोटिवेशन उसका मिलना चाहिए, बाहर से मतलब कोई प्राइस का लालच, ऐसा कोई लालच से वो मोटिवेट होना चाहिए। तो कंस्ट्रक्शन में ऐसी बात नहीं होती। यही हमारा यहाँ पे हमें रॉन्ग लग रहा है, फिर भी एक देख लेते हैं। Knowledge is pluralistic are multiple, तो हाँ ये मल्टीपल में तो होता है, तो हमारा यही हमारा यहाँ पे जो होगा यही हमारा आंसर है, क्योंकि हमसे पूछा था रॉन्ग बताइए अकॉर्डिंग टू कंस्ट्रक् कंस्ट्रक्टिविस्ट थ्योरम से कि क्या सही नहीं है, तो ये बात भी सही थी, ये भी, ये भी, तो यही सही नहीं थी, तो आंसर हमारा थर्ड होगा। हमने ये आज 20 अगस्त 2023 का करा था। अब हमारी जो नेक्स्ट वीडियो रहेगी वो फरवरी 2023 का हम करेंगे सॉल्व, और इससे पहले भी हमने 3 वीडियोस और बना दिए। और ctet या किसी भी एग्ज़ाम के लिए उसके प्रीवियस ईयर बहुत ज़रूरी होते हैं। यहाँ पर हम प्रीवियस ईयर और उनको एनालाइज करके सीख रहे हैं कि अच्छे से कि किसी का आंसर ये है तो क्यों है, तो इसलिए थोड़ी लेंथ ही जा रही है वीडियो, लेकिन यहाँ से जो आपकी अंडरस्टैंडिंग है वो अच्छी बन रही है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अच्छा लगा तो लाइक भी and share with your friends. Thank you.